Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारे kanha ji ka shringaar, जो मैंने मकर संक्रांति पे किया था। एक्चुअली ये वीडियो लेट पोस्ट हो रहा है, तो देखिए मैंने क्या-क्या किया, कैसे किया, आपको दिखाती चलूँगी। मैंने यहाँ पे पहले उनको पजामी और चोली पहना दी थी, क्योंकि ये श्री, श्री विग्रह है तो इनको मैं ऐसे नहीं दिखा सकती, जैसे मैंने अपना पिछले वीडियो में भी आपको बोला था। और इसके साथ-साथ मैंने कमर काचनी बनाई है, ये जैसे स्कॉन में ड्रेस पहनाते हैं ना, मैंने उस तरीके से बनाई है ये ड्रेस। कोशिश की है, बल्कि मैं ये कहूँगी कि उस तरीके से कुछ लुक देने की कोशिश की है। तो बस मैंने उनका, अ, चोली कुर्ता मतलब और पजामा उनको पहना दिया था, धारण करा दिया था, और उसके बाद कमर काचनी ये सेट कर दी है। और अब हम इनका श्रृंगार शुरू करेंगे। आपको दिखाती हूँ कि कैसे कैसे मैंने क्या क्या किया। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, और अगर पसंद आए तो राधे कृष्ण राधे राधे जो आपको अच्छा लगे वो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। जैसा हार मैंने दुर्गा जी को पहनाया था वैसा ही मैंने कन्हैया जी को भी पहनाया है, और वैसे ही आने वाले वीडियो में आपको राधा रानी का भी दिखेगा। मैंने चोकर हार पहना दिया है। मैं चोकर हार स्पेशली ज़रूर पहनाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अब मैं इनका पटका सेट करूँगी। लॉन्ग हार पहनाने से पहले ही सेट कर लेंगे, क्योंकि फिर बाद में सेट करो तो अच्छे से सेट नहीं होता है। तो बस देखूंगी कि किस तरीके से लगाना है, क्या लगाना है। आप जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मैं चुन्नी सेट करने में बहुत टाइम मुझे लगता है। ये मेरे भाव हैं कि किस तरीके से करूँ, उस समय उनके ऊपर क्या सही लग रहा होता है मुझे उस समय नहीं पता चलता। करते करते समझ में आता है कि हाँ ऐसे नहीं ऐसे, भगवान कैसा लगवाना चाहते हैं वो तो उनकी ही मर्ज़ी होती है। हम जैसा सोचते हैं वैसा हो नहीं पाता हर बार। सोच के कुछ बैठते हैं कि इस तरीके से सेट करेंगे और श्रृंगार कुछ अलग तरीके से ही होता है। तो जैसा ईश्वर है उनको करवाना होता है, जैसा उनको अपना श्रृंगार करवाना है, जैसा सजना संवरना है, वो उसी तरीके से हमारे भाव कर देते हैं, उसी तरीके से हमारा दिमाग कर देते हैं और वैसे ही होता जाता है। तो बस देखिए मैंने क्या-क्या किया है, कैसे कैसे किया है, आपको पूरा डिटेल में बताती जाऊंगी। मैंने इनकी भी दो पटके बनाए हैं, एक ग्रीन कलर में कंट्रास्ट में और एक प्योर रेड में, इनकी ड्रेस के, अ, पूरा मैचिंग। मैंने हाथ के कंगन इनको पहना दिए हैं। और अब मैं पहनाऊंगी इनका लॉन्ग हार। इसे लक्ष्मी हार कहा जाता है। ये इजीली मिल जाता है किसी भी ज्वेलरी शॉप पे आप जाएंगे तो। पूजा भंडार में आपको नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ, आप भगवान के श्रृंगार की अगर कहीं बहुत ज़्यादा वैरायटी रहती होगी तो वहाँ मिल जाएगा, अदरवाइज़ ये नॉर्मल कॉस्मेटिक शॉप पे भी मिल जाएगा। तो बस मैंने इनको लॉन्ग हार पहना दिया है।
आप हमारे वीडियो में ज़रूर देखते रहिएगा हमारे चैनल पे। इनका रा, राधा रानी का भी श्रृंगार बहुत जल्द मैं अपलोड करने वाली हूँ। बहुत सुंदर उनका दुल्हन श्रृंगार हुआ है, ऐसा लगता है कि बिल्कुल उस दिन दुल्हन ही बन गई हैं वो। बहुत ही ज़्यादा अद्भुत स्वरूप है उनका। मैं वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए एक साथ radha krishna का श्रृंगार नहीं अपलोड करती, वरना बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। वैसे भी इनका श्रृंगार मैं दस मिनट में दिखा रही हूँ, ये एक्चुअल में कम से कम डेढ़ घंटा आराम से लग जाता है सिर्फ एक लोगों के श्रृंगार में। पूरा पूरा एक से सवा घंटा डेढ़ घंटा लग ही जाता है, क्योंकि जब ज्वेलरी लेके बैठते हैं तब समझ में नहीं आता कौन सा पहनाना है, ये पहनाना है, वो पहनाना है, तो बहुत ज़्यादा समय लगता है। ड्रेस सेट करने में, चुन्नी सेट करने में, बहुत सारी चीज़ों में, पगड़ी बांधने में बहुत टाइम लगता है। आज पहली बार मैंने अपने कन्हैया जी को पगड़ी बांधी है, तो मैंने देखिए हेयर विग लगा दिया था और मैंने ये कपड़ों से पट्टियाँ बनाई थी। जब ड्रेस बनाई थी तो उससे लंबी लंबी कपड़े की पट्टियाँ बचा ली थी। तो मैं फ़र्स्ट टाइम इनको हाथ से बांध के पगड़ी बांधने की कोशिश कर रही हूँ कि कैसा इन कैसी इन पे लगती है। बस मुझे ऐसा लगा कि आज ये दूल्हा बन रहे हैं तो साफ़ा तो बंधना चाहिए, इनका पगड़ी तो बंधनी चाहिए, तो बस इसलिए मैंने आज इनको मुकुट नहीं लगाया है हमेशा की तरह, मैं इनको पगड़ी बांधने वाली हूँ। तो देखते हैं कि कैसा श्रृंगार होता है। शायद कन्हैया जी ही चाहते थे कि मैं इनको पगड़ी बांधूँ, तो इसलिए इन्होंने आज इतना कुछ करवाया है। और पता नहीं मुझे कहाँ से आया, क्योंकि मैंने पहले भी एक बार laddoo gopal को पगड़ी बांधने की कोशिश की थी और जिसमें मैं असफल रही थी, लेकिन आज पहली बार में मैंने इनको बहुत सुंदर पगड़ी इनकी बंध गई, या यूँ कहो इन्होंने खुद ही बंधवा ली वो पगड़ी। तो इस ड्रेस के साथ इनके ऊपर पगड़ी बहुत ही अद्भुत लग रही थी। आप देखिए कितना अच्छा स्वरूप इनका लग रहा है अभी से ही। खैर ये तो कहा जाता है कि ठाकुर जी को सजना संवरना बहुत पसंद है, तो आपके घर में भी अगर radha krishna हैं, बाल गोपाल हैं, तो उनका मनमोहक श्रृंगार ज़रूर करने की कोशिश करें। अगर भगवान चाहेंगे आपसे करवाना तो ज़रूर वो बहुत सुंदर आपसे श्रृंगार करवा ही लेंगे। आप कितना भी नानुकुर करें, लेकिन भगवान कहते हैं कि वो अपनी व्यवस्था खुद कर लेते हैं। तो बस वैसा ही कुछ है। और ये मैं इसमें छोटे छोटे पिन लगाऊंगी, बट संभाल के लगाने हैं ताकि हमारे ठाकुर जी को बिल्कुल भी चुभे ना। तो देखिए लग रहे हैं ना अच्छे ये। अभी इनके पगड़ी की बहुत सारी सेटिंग बाकी है। ये सिर्फ पगड़ी बांधने में मुझे बीस से पच्चीस मिनट लगे थे। मैंने वीडियो की स्पीड थोड़ी बढ़ा दी है, इसलिए आपको ये दो से एक मिनट में ही पगड़ी बन जाएगी वीडियो में तो। लेकिन पगड़ी बांधने में एक्चुअल में मुझे बहुत समय लगा। पहली बार बांध रही थी, धीरे धीरे बांध रही थी, तो इसलिए थोड़ा समय लगा।
और बाकी मेरे ठाकुर जी को शायद मुझसे पगड़ी बंधवानी थी, तो बस मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी है इस बार, इसीलिए मैं ये श्रृंगार आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ कि कान्हा जी का जो स्वरूप आया है, मैंने रिकॉर्ड किया था कि शेयर करूँगी, बट मुझे फाइनल नहीं था कि मैं इसको शेयर करूँगी कि ना करूँ। बट जब इनका स्वरूप आया तो ऐसे लगा कि ज़रूर आप सबको भी दर्शन कराने चाहिए। इतने अद्भुत स्वरूप के जो दर्शन होते हैं वो सबको होने चाहिए, ऐसा मेरी सोच है, ऐसा मेरे भाव हैं। तो बस इसी भाव के साथ मैं ये वीडियो फिर मैंने आप सबके लिए रेडी किया ताकि मैं आप सबके साथ शेयर कर सकूं इसको। आशा करती हूँ आप सब इस वीडियो को भी बहुत प्यार देंगे। हमारे ठाकुर जी का आशीर्वाद आप सभी के साथ बना रहे। कहते हैं हरि नाम लेते रहो, राम राम नाम लेते रहो, यही एक नाम है जो अंत तक साथ रहता है और आपको ऊपर जाने तक, वैकुंठ लोक तक आपको लेकर जाता है। तो जितना ज़्यादा राम राम बोलेंगे, जितना ज़्यादा राधे श्याम बोलेंगे, जितना हरि नाम लेंगे, कहते हैं हैं तो ये नारायण का ही स्वरूप ना, चाहे राम बोलो चाहे श्याम बोलो, हैं तो हमारे श्री हरि विष्णु ही। तो बस यही भाव है मेरे कि मैं अपने नारायण का ही श्रृंगार कर रही हूँ, नारायण का स्वरूप है ये। देखिए अच्छे लग रहे हैं ना ये, कितने प्यारे लग रहे हैं मुझे तो, मैं क्या बोलूँ, नज़र ना लगे इनको। बहुत ही ज़्यादा सुंदर स्वरूप इनका उतर के आया था। अभी फाइनल थोड़ा सा और सेटिंग करेंगे इनकी पगड़ी की, थोड़ी और परफेक्ट बनाएंगे, थोड़ा इसको डेकोरेट करेंगे पगड़ी को। मोर पंख के बिना तो इनका श्रृंगार अधूरा होता है, तो अभी मोर पंख से सजाएंगे। ये इनके दोनों पगड़ी में लगाया जाता है, दोनों कानों को। इसको एग्जैक्टली क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है, मैंने वृंदावन से मंगवाया है स्पेशली, क्योंकि मुझे कहीं भी आसपास मिल नहीं रहा था और मुझे बहुत मुश्किल से ये मिला। मैंने कुंडल पहना दूंगी पहले, फिर ये साइड का लगाऊंगी। आप में से किसी को पता हो कि इसको क्या कहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। ये कान कान्हा जी के कहते हैं ठाकुर जी के कानों के पास लगाए जाते हैं, दोनों साइड मोर पंख के होते हैं ये। कर्ण फूल शायद इनको बोलते हैं, लेकिन एग्जैक्टली क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, मैं तो इनको कर्ण फूल ही बोल लेती हूँ। और बहुत मुश्किल से ये मुझे अवेलेबल हुए थे, मतलब मिले थे। तो इनको सेट कर दूँगी इनके हेयर विग और पगड़ी में ही। पगड़ी बांधने का एक फ़ायदा होता है अच्छा कि इसमें अटैचमेंट बहुत अच्छे से लग जाते हैं, क्योंकि बहुत सारा स्टफ़ लगा होता है बालों के ऊपर, तो बहुत अच्छे से पिन सेट हो जाते हैं और ठाकुर जी के सर तक पहुंचते भी नहीं हैं, वो पिन कपड़े में ही रहते हैं, तो अच्छे से पगड़ी सेट हो जाती है इनकी। इनके इयरिंग देखिए ना, इनके ऊपर कितने <laughs> ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही सुंदर दर्शन है ये, अद्भुत दर्शन मैं कहूँगी। मुझे इतनी खुशी हो रही थी ये श्रृंगार करते करते देख के, कि ऐसे लग रहा था कि कान्हा जी क्या ही करवा रहे हैं आज मुझसे। वैसे समय नहीं मिलता और बहुत दिन से सच मानिए तो मैं मुझे ये श्रृंगार नए साल में करना था, बट एक तारीख को मैं नहीं कर पाई थी।
कुछ रीज़न्स की वजह से, क्योंकि उस दिन बहुत सारे काम थे नए साल में। पूरे मंदिर का श्रृंगार, सत्यनारायण की कथा के साथ आ, साल का की शुरुआत की थी मैंने, और भी भगवान, सारे भगवानों का श्रृंगार हुआ था, तो सिर्फ मेरे ठाकुर जी का श्रृंगार रह गया था, तो शायद इनको मकर संक्रांति पे ही करवाना था, तो इसलिए देखिए इनका आज मकर संक्रांति पे मैंने श्रृंगार किया है। अब मैं इनको अच्छे से मोर पंख इनका अटैच कर दूंगी, क्योंकि मोर पंख के बिना श्रृंगार अधूरा कहा जाता है ठाकुर जी का। ये भी इजीली सेट नहीं हो रहा था मुझसे उस टाइम पे, क्योंकि थोड़ा बड़ा वाला मैंने इस बार मंगाया है। पांच मोर पंख का एक मोर पंख है एक्चुअली वो। तो बस पगड़ी के अटैचमेंट बहुत केयरफुली सेट करने हैं ताकि कि अच्छे से लगे रहें, कुछ भी गिरे ना और कुछ भी ठाकुर जी को चुभे ना, और कुछ भी ऐसा ना हो कि जब हम इनको मंदिर में विराजमान करें इनके श्रृंगार के बाद तो वहाँ पे निकल जाए। तो यही सब छोटी-छोटी सी चीज़ें देखते हुए श्रृंगार करना पड़ता है। ये एक कुंदन का मोर है, ये भी कहते इनकी पगड़ी का ही अटैचमेंट है, कलंगी बोल सकते हैं आप लोग। तो बस इसी तरीके की कुछ कलंगी शादी ब्याह में दूल्हे की पगड़ी में लगाई जाती है ना, तो बस यही सोच के मैंने लगाया। और हमारी दुल्हनिया राधा रानी का श्रृंगार जब आप देखेंगे ना तो ऐसे लगेगा सचमुच शादी ही करवा दो, इतना सुंदर आया। ये ड्रेस बनाते हुए मैंने सोचा नहीं था, मैंने कपड़ा जब लिया था मटेरियल ये, तब मैंने यही सोच के लिया था ब्राइडल ड्रेस बनाऊंगी पूरे मंदिर की एक जैसे। और ये ड्रेस बनने में बहुत समय लग गया क्योंकि एक साथ समय मिल ही नहीं पा रहा था हर चीज़ का। और जब बनके तैयार हुई तो मतलब मुझे काफ़ी संतुष्टि मिली, और जब इन्होंने धारण कर ली तब ऐसे लगा कि मैंने गंगा नहा ली, मैं सफल हो गई। बस तो देखिए हमारे ठाकुर जी का स्वरूप कितना सुंदर आया है, बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं ये। इनकी पजामी, कमर कांचनी, इनका हार, मुरली, और मैंने देखिए दूसरी चुन्नी भी इनकी सेट कर दी थी। तो आप सबको ये श्रृंगार कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.